हाय फ्रेंड्स, नमस्ते, मैं तो अशोक राज। आज हम लोग को uh, क्या डिस्कस करने जा रहा हूँ, जो कैसे न्यूट्रल वायर कहाँ से आ रहा है, मतलब जो इलेक्ट्रिकल जो आदमी है उसको मालूम है जो न्यूट्रल वायर कैसे जो निकाल कहाँ से जो आ रहा है बोल के, कहाँ से न्यूट्रल जनरेट हो रहा है बोल के सब लोग को जानता है। अगर आप लोग को जो इलेक्ट्रिकल बैकग्राउंड में नहीं है रहने से जो ये वीडियो आपको जो मदद करेगा, कैसे जो कहाँ से जो न्यूट्रल जनरेट हो रहा है बोल के आप लोग को पता हो जाएगा। ठीक है, अंदर चलेंगे। उसका पहले अभी तक हमारा चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं करने से सब्सक्राइब कर दीजिए, उसका बाद में एक बेल बटन भी होता है उसको भी दबा दीजिए। अगर दबाने से कोई भी हम लोग को एक वीडियो लाने से आपको तुरंत मिल जाएगा। ठीक है, सो कोई भी अभी आपको मालूम है जो कोई भी आपका जो घर का जो पास में आप ऐसा वाला जो ट्रांसफार्मर को आप दे सकता है। ठीक है, ये ये है ना जो ऐसा वाला ट्रांसफार्मर को आपको दे सकता है। ये ट्रांसफार्मर को हम लोग को क्या बोलते हैं, हम लोग को DistributionTransformer बोल के बोलते हैं। जो DistributionTransformer को हम लोग को StepDownTransformer भी बोल सकते हैं। मतलब स्टेप डाउन मतलब क्या है, हम लोग को जो हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज को स्टेप डाउन करके हम लोग को देता है, इसलिए हम लोग को StepDownTransformer बोल के हम लोग को बोलता हूँ। ठीक है, वो अभी देखेंगे। अभी ये वाला है ना जो ट्रांसफार्मर में अभी दो साइड होता है, एक आ, क्या है जो प्राइमरी साइड बोल के हम लोग को बोलते हैं, प्राइमरी पी। ओके, ये ये अभी देखो, अभी ट्रांसफार्मर का जो ऊपर देखने से प्राइमरी साइड में खाली तीन कनेक्शन इसमें होगा। देखो ऐसा थ्री कनेक्शन होगा, इसमें न्यूट्रल नहीं है। मतलब ट्रांसफार्मर का जो प्राइमरी साइड में जो न्यूट्रल नहीं है, लेकिन ट्रांसफार्मर को सेकेंडरी साइड को देखने से आपको न्यूट्रल मिल जाएगा। ठीक है, ये तो ट्रांसफार्मर का सेकेंडरी साइड है, ये तो इधर एक फेज है, इधर एक फेज है, इधर एक फेज है, इधर देखो ना, इधर न्यूट्रल, जो न्यूट्रल वायर इधर रहता है, देखो यही न्यूट्रल वायर, यही न्यूट्रल वायर। सो इसका मतलब क्या है, जो आ, ये ये ट्रांसफार्मर में DistributionTransformer में भी बोला ना, DistributionTransformer में ये ट्रांसफार्मर डेल्टा स्टार ट्रांसफार्मर बोल के हम लोग को बोलते हैं। तो डेल्टा का जो सिंबल ऐसा ऐसा हम लोग को डिनोट करता हूँ, जो स्टार का, का सिंबल को हम लोग को ऐसा डिनोट करता हूँ। यो ट्रांसफार्मर का जो सेकेंडरी साइड से आप लोग को जो क्या है न्यूट्रल जनरेट होता है, यही न्यूट्रल को हम लोग को ग्राउंडिंग हम लोग को दिया है, मतलब अर्थ में हम लोग को दिया है। आ, देखो अभी फिर और एक बोलता हूँ। ठीक है, जो ट्रांसफार्मर है इतना कनेक्शन है, मतलब डेल्टा डेल्टा कनेक्शन, फिर star star connection, delta star connection and star delta connection बोल के वो चार टाइप है। इसमें हम लोग को क्या यूज करता हूँ, जो डेल्टा स्टार कनेक्शन हम लोग को यूज करता हूँ, इसको हम लोग को DistributionTransformer भी बोल सकते हैं, फिर वो StepDownTransformer भी बोल सकते हैं। ठीक है, अभी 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 देखो, ये तो डेल्टा मतलब ये तो ट्रांसफार्मर का जो प्राइमरी साइड है, जो प्राइमरी साइड में जो कितना वोल्टेज रहेगा आप लोग को मालूम है, फेस टू फेस क्या वोल्टेज रहेगा, 11 केवी रहेगा। फेस टू फेस वोल्टेज क्या है, 11 केवी। मतलब 11 केवी मतलब क्या है, 11,000 वोल्ट। इसका मतलब क्या है, 11,000 वोल्ट मतलब 11 केवी है। फिर ये जो फेज, कोई भी एक फेस का फेस आप बीच में आप मेजर करने से आपको आपको 11 केवी रहेगा। ये तो ट्रांसफार्मर का प्राइमरी साइड है। ठीक है, डेल्टा मतलब ऐसा जो वाइंडिंग जो दिया है ना ऐसा रहेगा, मतलब ये ये वाइंडिंग है ना इधर ऐसा रहेगा, ये डेल्टा कनेक्शन।
ठीक है। फिर आ, मतलब अभी कोई भी एक पॉइंट में देखने से तो वाइंडिंग का जो कनेक्शन इधर रहता है। अभी मान लीजिए ये तो आर फेस मान लीजिए, ये तो वाई फेस मान लीजिए, ये बी फेस मान लीजिए, ठीक है। ये दोनों का ये दोनों का पॉइंट आर का जो एक एक साइड का, फिर वाई का एक, सॉरी बी का एक साइड का जो जंक्शन पॉइंट, ऐसा सभी जंक्शन पॉइंट ऐसा मिल जाता है, ठीक है। ये जो ट्रांसफार्मर का जो प्राइमरी साइड है, जो प्राइमरी साइड में आपको न्यूट्रल नहीं है। फिर सेकेंडरी साइड देखो, सेकेंडरी साइड देखने से ऐसा वाला रहेगा, जो सेकेंडरी साइड में जो बोला ना, जो वाई स्टार बोला ना, स्टार ऐसा रहेगा, ठीक है। ये तो बीच पॉइंट हम लोग को न्यूट्रल बोलते हैं, इसका बीच पॉइंट न्यूट्रल बोलते हैं। मतलब तीन वाइंडिंग का जो सेंटर पॉइंट है ना, तीन वाइंडिंग का जो सेंट्रल पॉइंट है, जो न्यूट्रल यहाँ से निकाल, यहाँ से आ जाता है, ठीक है। फिर जो ये फेस टू फेस वोल्टेज क्या रहेगा, फेस टू फेस वोल्टेज क्या रहेगा, फोर फोर्टी वोल्ट रहेगा, ठीक है, फोर फोर्टी वोल्ट रहेगा। फिर ये फेस टू फेस भी फोर फोर्टी वोल्ट रहेगा, फोर फोर्टी वोल्ट रहेगा। लेकिन फेस टू न्यूट्रल क्या रहेगा, थ्री ट्वेंटी रहेगा। इधर देखो फेस टू न्यूट्रल, इधर फेस है, इधर न्यूट्रल है, ये दोनों का मेजर करने से आप लोग को आ, क्या आ जाएगा, टू थर्टी वोल्ट आ जाएगा। मतलब सिंगल फेज है, ये तो थ्री फेज है, फोर फोर्टी वोल्ट, ये सिंगल फेज थ्री वोल्ट है। मतलब अभी आप लोग को अभी कुछ आइडिया आ, आ, मिला होगा, मतलब आपको जो प्राइमरी साइड चेक करने से आपको न्यूट्रल नहीं रहेगा जो, लेकिन सेकेंडरी साइड में चेक करने से आपको जो न्यूट्रल होगा, जो न्यूट्रल कहाँ से जो जनरेट हो रहा है, ट्रांसफार्मर का सेकेंडरी साइड से आपको जनरेट हो रहा है, वही वही जगह से आप लोग को घर को भी वो जो न्यूट्रल वायर आ जाता है, ठीक है। सो, आपको ये वीडियो से आपको कुछ इन्फॉर्मेशन आया, मतलब आपको आ, आ, मिल गया बोल के मैं सोच रहा हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा रहने से लाइक कीजिए, आपको फ्रेंड लोग भी शेयर शेयर कीजिए, इसमें कुछ डाउट रहने से comment बॉक्स में comment कीजिए। So thank you, thank you for watching my channel and keep supporting. Thank you, bye bye.